तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ samsung जो A52s वाला मॉडल है उसके अंदर एक नया अपडेट आया है। उस अपडेट होने के बाद क्या नए एड ऑन किए गए या फिर हो सकते हैं क्या नए चेंजेस किए गए हैं, ये आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बता रहा हूँ samsung A52s के नए अपडेट के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है आपको अपने मोबाइल की सेटिंग पे। मोबाइल की सेटिंग में जाएंगे तो आपको ऊपर टॉप में ऑटोमेटिक मिल जाएगा सॉफ्टवेयर अपडेट अवेलेबल। अगर आपको ऐसा नहीं मिल रहा है तो आपको नीचे की तरफ आना है, यहाँ जाना है आपको सॉफ्टवेयर अपडेट वाले ऑप्शन पे। यहाँ जाने के बाद आपको डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे क्लिक करना है। जैसे ही वहां पर क्लिक करेंगे तो आपको वहां पर चेक नाउ पे अपडेट पे क्लिक करेंगे तो बता देगा कि नया अपडेट यहाँ पर रोल आउट हो चुका है। यहाँ पर जो अपडेट आया है इसमें क्या गया है, overall stability of your device had been improved, आप software update can include but is not limited. जैसा कि हर उसमें होता है कि मैंने हर वीडियो में बताया, जब भी कोई सॉफ्टवेयर अपडेट आता है उसमें डिवाइस की स्टेबिलिटी इंप्रूव की जाती है और कुछ एनहांस फीचर भी इंप्रूव किए जाते हैं और कुछ बग्स को यहाँ पर फिक्स किया जाता है। ये यहाँ पर किया गया है। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, इसके बाद जब ये अपडेट होगा उसमें आपके ये वाले ऐप्स जो लिखे हैं ये सारे ऐप अपडेट हो जाएंगे, या फिर हो सकता है अपडेट होने के बाद आपसे अपडेट मांगे तो ये अपडेटेड वाले ऐप इसमें आपको सपोर्ट करेंगे। साथ में यहाँ पर नीचे देखेंगे सॉफ्टवेयर अपडेट इंफॉर्मेशन। इस अपडेट में आपको क्या मिला है, जो इस अपडेट का साइज है nine hundred sixty nine M B point thirty five M B, मतलब कि लगभग नौ सौ सत्तर एम बी का ये अपडेट आया है। और साथ में इसमें आपको सिक्योरिटी पैच मिलने वाला है वन मई दो हज़ार बाईस का। तो इसको अपडेट करने से पहले मैं आपको ले चलता हूँ पहले अबाउट फोन में, वहां आपको दिखा देता हूँ कि अपने पास कौन सा यूआई वहां पर अवेलेबल है। अभी ये जो A52s है वन you आई फोर पॉइंट वन में है और नीचे की तरफ आएंगे यहाँ पर सिक्योरिटी अप्रैल अपने पास वन अप्रैल टू थाउजेंड ट्वेंटी की है। तो उसको मैं अपडेट कर लेता हूँ। अपडेट होने के बाद देखते हैं और क्या क्या नए चेंजेस यहाँ पर आए हैं। तो उसको अपडेट करने के लिए आपको सिर्फ डाउनलोड पे क्लिक करना है। तो लगभग एक जीबी का ये अपडेट है तो उसको होने देते हैं, फिर आगे आपको बताता हूँ। तो फाइनली दोस्तों ये हो चुका है डाउनलोड। अब मुझे इसको कर लेना है इंस्टॉल। इंस्टॉल पे क्लिक करने के लिए दोस्तों मैं हर बार बताता हूँ, जब भी आप अपने मोबाइल को अपडेट करें या फिर कोई भी उसमें सॉफ्टवेयर अपडेट करते हैं तो उसका आपका मोबाइल फिफ्टी परसेंट के अबव चार्ज होना चाहिए, नहीं तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो अभी फाइनली मैं इसको इंस्टॉल नाउ पे क्लिक कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये मेरा मोबाइल बंद भी हो गया, अब रिस्टार्ट हो जाएगा ऑटोमेटिक और वहाँ पर सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन चालू हो जाएगा। samsung चालू होगा, फिर एंड्रॉयड ऑटो का एक साइन बना हो जाएगा और वो कंटिन्यू चलता जाएगा, चलता जाएगा, चलता जाएगा और चलता ही जाएगा। तो इसको होने देते हैं, फिर मैं आगे आपको पूरी प्रोसेस बताता हूँ। तो फाइनली दोस्तों ये अपडेट हो चुका है। अपडेट होने के बाद मेरा मोबाइल यहाँ पर ऑन हो रहा है, तो उसको प्रॉपर यहाँ पर ऑन होने देते हैं। अगर आप नीचे की तरफ देखें, नोटिफिकेशन में नीचे करूँगा तो थोड़ा स्लो चलता है क्योंकि अपडेट बैकग्राउंड में प्रोसेस चल रही होती है। आप देख रहे होंगे यहाँ पर एक प्रोसेस चल रही है, फिनिशिंग सिस्टम अपडेट। तो ये फिनिशिंग होते ही मैं आपको उसके बाद ले जाऊंगा सेटिंग पे। सेटिंग में जाके बताऊंगा कि आपको एक्चुअल में यहाँ पर क्या नए चेंजेस आए या फिर बोल सकते हैं क्या वहाँ पर उन्होंने वन you I one you आई में चेंजेस कराया है या फिर सिक्योरिटी पैच कौन से की मंथ की वहाँ पर अपडेट की है। सिक्योरिटी पैच तो उन्होंने पहले ही बता दिया था कि वन मई टू ट्वेंटी टू की वहाँ पर अपडेट कर दी गई है, आपको अब वो मिलने वाली है। तो इसको एक बार पूरा प्रोसेस होने देते हैं। तो फाइनली आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन आ चुका है कि your phone has been updated, मतलब कि मेरा मोबाइल यहाँ पर पूरी तरह से अपडेट हो चुका है। जैसे मैं ओके करूँगा यहाँ पर हट जाएगा और ऊपर कोई भी वहाँ पर प्रोसेस नहीं चल रही होगी। अब मैं आपको ले जाता हूँ यहाँ पर मोबाइल की सेटिंग पे। मोबाइल की सेटिंग पे ले जाने के बाद आपको यहाँ पर जाऊँगा, मैं आपको ले जाता हूँ नीचे सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पे। तो उसके लिए मैं आपको अबाउट फ़ोन में और यहाँ पर ले जा रहा हूँ सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पे। तो यहाँ पर आप देखेंगे वन you आई पहले ही मेरा 4.1 था, अब भी यहाँ पर 4.1 का वन you आई है और वहाँ पर सिक्योरिटी पैच अपडेट कर दिया गया, जो कि पहले वहाँ पर मेरे पास एक अप्रैल का था, अब यहाँ पर एक मई 2022 का यहाँ पर अपडेट कर दिया गया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको वापस ले जाता हूँ सॉफ्टवेयर अपडेट वाले में। सॉफ्टवेयर अपडेट में जाने के बाद आपको ले जाता हूँ लास्ट अपडेट में। यहाँ पर आप देखेंगे जो उन्होंने लिखा था कि इसमें क्या नए चेंजेस आए। तो दोस्तों इस अपडेट में उन्होंने साफ साफ सबसे पहले ऊपर ही लिखा है overall stability of your device had been improve, मतलब कि अगर आपको अपने मोबाइल में कुछ प्रॉब्लम लग रही थी, लाइक मेरे मोबाइल में जो पहले अपडेट आया था उसके बाद से मोबाइल की बैटरी कम चलने लगी थी और थोड़ी सी लैकिंग की या फिर हो सकता है हैंगिंग का इशू मुझे लग रहा था। हो सकता है इस अपडेट के बाद आपकी वो प्रॉब्लम सोल्यूशन हो जाए। तो यहाँ पर अभी वैसे कुछ ज़्यादा चेंजेस तो नहीं आया, सिंपली यहाँ पर बग्स को फिक्स किया गया है और पूरी स्टेबिलिटी मोबाइल की इंक्रीज करी गई है। दोस्तों यही नया अपडेट था जो कि मैंने आपको बताया। इसके बाद मुझे लगता है कुछ नए चेंजेस या कुछ नए फीचर्स आए तो उसके लिए मैं आपको डेफिनेटली एक वीडियो बना के बताऊंगा अलग से। अगर आपको लगता है कि इस वीडियो इस अपडेट के बाद कुछ नए चेंजेस आए तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना, मैं उस पर कमेंट वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा।
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है उसमें मेरी वीडियो कुछ कमी तो मेरे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर आप डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे डीएम करके पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।